आप देख रहे हैं अन्होनी अन्होनी माज की कहानी हमारी साथ सरकी है प्रकाश जी ने तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की और आज की इस वीडियो में आगे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और ऐसी ह और वीडियो के लिए देखें डार्क फाइल्स रात काफी हो चुगी थी मेरी कार हाइवे पर पूरी रफतार से दोड़े जा रही थी कार ड्राइव कर रहें मेरे पापा और उनकी बगल वाली सीट पर बैठा मैं खिलकी खोलकर गर्मियों के दिन में ठंडी ठंडी हवाओं क मजा ले रहा था दर असल ये घटना आज से दस साल पुरानी है जब मैं अपनी गर्मियों के छुट्टियां बिता कर नानी के घर से वापस आ रहा था गर्मियों के दिन होने के कारण पापा ने तैय किया था कि अंधेरा होने के बाद ही हम लोग नानी के घर से निकलेंगे कार चला कर घर आने में हमें करीब 4 गंटों का वक्त लगने वाला था लिहाचन हमने 6 बजे कार स्टार्ट कर दिया खैर हाइवे पर आगे बढ़ते हुए मैंने अपनी घड़ी पर वक्त देखा तो वक्त हो रहा था रात के साड़े 8 बजे का अब तक हमने लगबग आदा सफर तै कर लिया था और बाकी का आदा सफर हमें जंगलों से गिरे रास्ते से तै करना था हवाओं को चीरती हुई हमारी कार दोड़े जा रही थी कि तबी कार धीमी होकर जटका खाने लगी और एक तो जटकों में बंद पड़ गई पापा ने दो तिन बार जाबी खुमा कर कार इस्टार्ट करने की भी कोशिस की लेकिन कार थी जो इस्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही थी लिहाचन पापा कार का दर्वाजा खोल कर बाहर निकलें और उनके साथ मैं भी कार का बरनट खोल कर पापा इधर उदर हाथ घुमाने लगें इसी बीच मुझे हलका होने की जरूरत महसूस हुई लिहाजा मैं हाईवे के किनारे एक पेड़ के पास जाकर हलका होने लगा मैं अभी हलका हो ही रहा था कि किसी ने मेरे काल पर जोर का थपड जड़ दिया थपड इतनी जोर का था कि मैं वहीं पर गिर पड़ा मैंने इधर उदर देखा तो वहाँ कोई नहीं था मेरे पापा दोड़ते हुए मेरे पास आए और बोले क्या हो बेटा तू ऐसे गिर क्यों गया जिस पर मैंने कुछ नहीं हुआ बोलकर बात को रफादफा किया मेरी कार अब भी ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी करीबन तेर्ड गंटों के मसकत के बाद पापा ने कार को इस्टार्ट किया हम दोनों कार में बैटकर आगे बढ़ने लगें पहले की तुलना में हाईवे अब काफी खाली हो चुका था बीच बीच में एकाद काड़िया ही दिख रहे थी थोड़ा आगे जाती ही पापा ने जट से ब्रेक मारा कार रुकने के बाद मैंने जब आगे देखा तो एक आदमी हाईवे के बीच ओ बीच बैठा हुआ था पापा के लाख खौरन मारने के बावजूद पे वो आदमी हिलने का नाम नहीं ले रहा था उस आदमी को हटाने के लिए मैं कार से बाहर निकला और उस आदमी की तरफ बढ़ने लगा मैं अभी आगे बढ़ ही रहा था कि पता नहीं कैसे वो आदमी अचानक से मेरे सामने आकर मेरा गला पकड़ दिया उस आदमी के सकल देखकर मेरे होश उड़ गए दर असल उस आदमी का चहरा चपटा था और उसके सरीर चारों तरफ से खोनी खोन बह रहा था वो आदमी बस यही बोले जा रहा था तब ही मेरे पापा भाग कर मेरे पास आए और मुझे उस आदमी से छोड़ाने लगें मगर वो आदमी मुझे छोड़ ही नहीं रहा था कि तभी पीछे से एक ट्रक की रोशनी हमारे उपर पड़ी जिसके साथ ही वो आदमी हवा में धुआ हो गया फिर हम लोग कार में तो दोस्तों ये थी प्रकाश ची की भेजी गई कहानी अगर आपके पास भी ऐसी ही कोई कहानिया है तो हमारे साथ जरूर सेर करें तो मैं आर्यन जल्दी ही मिलूं का आप से ऐसी ही एक कहानी के साथ